हेलो दोस्तों सौगत है आपका अपने योट्यूब चैनल लेवल अप गुर्मेंट जो की आपके लिए लेके आया है लेवल अप मैथमेटिक्स फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे ड्वीजन ट्रिक्स की और ड्वीजन में सबसे पहले जो बात करेंगे हम वह करेंगे डिवाइ कि आप हमारी कोई भी अप्डेट को मिस्स ना कर पाएं ठीक है दोस्तों इसी के साफ़ बढ़ते हैं अपने पहले सेशन की तरफ हमारा पहला सेशन क्या होगा डिवाइड़ वाइड़ फाइव तो उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं ठीक है दो सबसे पहले जो हम chu Nee अगर आप तब ही बनेगा ठीक है आप तो एक से जादा नमबर आगे तो कैसे करोगे कैसे करोंगे तो मेरा मेन मोटीव को ट्रिक बताने का यह है कि आप जब भी कोई question solve करो तो कम से कम time में उसको solve करो और ज्यादा से ज्यादा आप उसको क्या करो accuracy दो और कम से कम time दो ठीक है 68 और यहां पर नीचे क्या बनेगा 10 तो इसका answer क्या हो जागा 16.8 देखो कितना time लगा इसको कितना time लगा इसको निकालने में देखो कोई calculation नहीं होगी अराम से निकल जाएगा दूसरा question देखो 61 divided by 5 करोगे तो 61 divided करोगे 5 से तो क्या आएगा simple जो मैंने आपको बताया 5 को क्या लिखोगे 10 by 2 तो क्या बन जाएगा है 2 by 10 ठीक है तो क्या आगया answer आपका 122 by 10 तो 12.2 answer आगया कितनी असानी से question निकल रहा है करोगे 2 और upon 10 तो क्या आजाएगा यह देखो इसका जब करोगे यह कितना बन जाएगा 118 upon 10 तो कितनी असानी से आगया अब देखो इससे बड़ी थोड़ी सी fraction ले लेती हैं तो हम तीसरी डिजिट की fraction ले लेते हैं लेते हैं 289 into 2 sorry 289 को करेंगे divided by 5 जब 289 को 5 से divide करेंगे तो इसको कैसे करेंगे देखो 289 तो क्या बोला था मैंने को 2 से multiply 10 से भाग तो क्या जाएगा यह यह हो जाएगा 578 और divided by 10 करेंगे तो कितना अंसर आगा 557.8 अंसर देखो निकल गया ना राम से इससे बड़ी fraction होगे वह भी आपका निकल जाएगा देखो अब मैं लेके द अंतर्स करते लिए सको तो क्या जाएगा यह आठ छे चार और दो ठीक है कि दो चार जीए और ड्वाइड किस से करना यह तो दस से तो क्या नसर आजा गया 24.68 तो कितना असानी से यह पांशन निकल रहा है ठीक है ठीक है दोस्तों तो यही 24 246.8 ठीक है всего 246片ि एक टीक होने 246.80 तो कितनी यह सोगंक है तू किभीक्सी निकल रहे हैं ठीक है तो मतलब यह आप का था डि billion था 5 पैफ से करना आप इसके बहुत सारी कॉशन और भी कर सकते हैं ठीक है आप जितने कॉशन और पांसी डिवाइड करना चाहो इसी मेथड से करना था कि आपकी बन जाए आपकी स्पीड भी बन जाए ठीक है यह आपके लिए बहुत सारे पेपर्स आपको पता है जैसे सीजिया लोग एससे की पेपर्स होता है अब करते हैं तो बड़ी है विल्कुल ठीक है अब देखो अब करते हैं इस क्वेशन को साल्व करते हैं देखो क्या लिख्या है इक सो बती को डिवाइट करना बहुत से कितना 12 23 से तो कैसे करेंगे देखो 123 तो क्या ओगया फोर यह ठीक है ऐसे 25 से करने बैठते ठीक है अब देखो next question को निकालते हैं 345 divided by 25 करेंगे तो देखो divided by 25 करेंगे तो क्या आएगा यह देखो 345 तो multiply करेंगे 4 से और दिवाइड करेंगे 100 से तो आपका क्या answer आजाएगा देखो 08 3 1 upon 100 तो ठीक है तो कितना आगया तेरा पॉइंट अंसर आगया ना इसका तेरा पॉइंट अंसर आगया राम से अब लास्ट को देखो यह वाला question देखो 786 divided by 25 करेंगे तो कैसे करेंगे देखो 786 को क्या करेंगे multiply करेंगे 4 से डिवाइड करेंगे 100 से तो क्या आप का अंसर आजाएगा 3144 आएगा ठीक है 3144 आएगा और डिवाइड करेंगे 100 से तो क्या answer आएगा अपका 31.44 तो मतलब यह आप जितनी प्रैक्टिस आप करोगे ना इस method से उतना यह आपके लिए अच्छा है तो मैं आपको दो तिन 1565 है उसको घृइड करना इंट 20 25 से सब्सक्क्राइब करें लेकर 20 हे यति तरन nuclear वह देख को क्या लिखेंगे हम हन्द वाइट इसी तरह से हम 125 को क्या लिखेंगे वन थाउजंट वाई एट यह का मल्टिपिकेशन में भी यूज़ोगा अगर डिवाइड करोगे तब भी आपको ऐसे ही करने यह आपको बहुत बेनिफिट करेगा ठीक है ऐसे मैं अपको बताएंगे पहले हम दिविजन क देखो नीचे जीरो आलगा मिन मोटी भी है कि आपको ना बाद में कैकुलेशन में ज्यादा ताइम ना लगे जितने जीरो नीचे आते हैं उनको काटने की कोशिशिश मत कीजिए लास्ट में उसको लेके जाए और लास्ट में जितनी जीरो बजते हैं पॉइंट अराम से आता है और आपका अंसर अराम से आजाएगा ज्यादा कैकुलेशन भी नहीं होगी ठीक है चलो इसको कल्कुलेट करो कितना अंसर आगा आपका टू नाइन थी सेवन टू ठीक है तो इसको जब वन थोजन से डिवाइड को तो क्या आगा फ्रेंस 27.392 ठीक है और हम से निकल अंसर आएगा तो इसका अंसर आगा और अपाउन करेंगे हां थाउजन जब करेंगे तो क्या आएगा 52.165.265.265.165.216 ठीक है तो यह इसका अंसर आगा देखो कितना राम से निकल गया अब यह वाला देखो लास्ट वाला कॉशन देखो इसको कैसे करना है देखो 231 है ठीक है मल्टिपलाई का करोगे 8 से डिवाइड किसे करोगे 1000 से तो कितना असानी से निकल रहा देखो 8 लोके 2048 ठीक है पता दूंगे आप खुद कर लोगे आप खुद ही कर लेना ठीक है तो आप जो आपके मंद में कॉशन आता है उसको आप आराम से कीजी को ठीक है और सॉल्व कीजिए जितना आप इसको प्रैक्टिस करोगे उतनी आपको मज़ाएगा निकानल में बढ़ते हैं दोस्तों अ अगर मालों कि मैं इसको प्लस बन यहां पर करूँ और इस साइड भी प्लस ब्लस ब्लस दी ठीक है और यह किसके बराबर आप देखो यह वन गया कि यहां पड्र सबनें यहां पर ब्लस बन बहुंड किया कि यहां पर मायनस बंद कर सकता हो मैंनस बबाटाऊं किसी हो प्रॉब्लोम तो नहीं है न evolution विह एकाने मैनस ब्लस बन देमाई पटर Speaking इसको मान लेता हूँ पहली क्योशन अब यह देखिए a-b upon b equals to c-d upon d इसको मान लेता हूँ second equation अब इन दोनों question को divide करते हो क्या करोगे इन दोनों question को divide करोगे कैसे करोगे देखो a plus b upon b upon a minus b upon b ठीक है equals to क्या होगा c plus d upon d upon c minus d upon d तो यहां से क्या होगा b से b cut गया ठीक है डी से d गया तो यहां से actually यह question निकल के आती है वही आपका competent dividend में questions में use होती है equation है क्या देखिए a plus b upon a minus b equals to c plus d upon c minus d ठीक है यह question आपको याद रखने कोई भी competent dividend को question आएगा यह question आपको याद रखने क्योंगे यह equations यह हैं वहाँ पर यूज होंगी ठीक है तो आगे question है वो discuss कर लेती है जो की प्रीवीज़ेर के पेपर में आया था हमने वहीं से उठाया तो एक question है तो हम वहीं से कर लेती है उसको ठीक है तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले question के तरफ हमारा sorry यह question है हमारा question में आपको लिखवा रहाएं कि question क्या है देखिए question लिख लीजिए देखिए root 3 plus x plus root 3 minus x upon root 3 plus x minus root 3 minus x यह किस के बराबर है friends दो के बराबर given है और आपको find करना है x की value आपको क्या find करना है x find करना है homepage and x ko find करना है ठीक है दोस्तों कैईसे करोगे देखो दोस्तों यह जितना कोशिण है सारे injury one topic होगा ठीक है अब देखो होगा कैसे मालोग यह उपर वाला part यह वाला part यह है और यह नीचे वाला part यह है तो अब बढ़ते हैं दोस्तों देखिए अब कैसे करोगे मैंने आपको एक्वेशन बताई थी पिशे अभी सॉल्व करके क्या थी वह एक प्लस बी अपॉन ए माइनस बी किसके बराबर होगा तो आपको यही एक्वेशन का यूज करना है देखिए आप कैसे यूज करोगे देखिए रूट 3 प्लस एक्स प्लस रूट 3 माइनस एक्स प्लस बी ले लो यहां से बूट 3 प्लस एक्स माइनस रूट 3 माइनस एक्स ऐपॉन इस थे किसके बराबर दोस्तों यह माइनस चैका आपको पता यहां पर बन गया तीन है यहां पर बन गया ऊसको कट जो Based नीचे बचा है तो बच लेते ह 911 स्वाई सि आफ रूट है और we चीन के बरापर है है यहां से 2 कॉमन आ रहा है तो हम इसको क्या आ厲害 इसको स्क्वेरिंग बहुट सेठी क्रते बनता है 3-lets-leafs 3-20-e सबस्क्राइब करों किया तो है आपको निकालती तिक है यह थे कंपीड़ेंटा डिवी दो को स्क्वाशन कमपीड़ीन्दों को जितने भी वी वीडियों में आपको प्रोवाइब करें यह यह बस नेरली थोड़ा सा बेसिक था जो मैंने इसको इसमें आया तो मैंने आपको बता दिये कि अपिछ निकाले जाते है इसके लिए हम सब्सक्राइब एक चोटी सी वीडियो में यह कवर नहीं हो पाएगा तो हम इसके लिए अगर देखा जाए तो इसके लिए हम अलग से पार्ट लेके आएंगे तो दोस्तों बढ़ते हैं मगले लास सेशन के तरफ जो है सब्सक्राइब चाहिए ऑंसे कि अगर आपक場 पाऊज उत्षी को क्शवेशन के अबया उत्सक्राइब करणागे प्रफ लांगे तो हम आइसे अगर इसको अच्छे तरह से और आप उसको प्रैक्टिस कर लिया तो आप अराम से उसको क्या कर पाऊगे अराम से उसको क्रैक कर पाऊगे अराम से अपने वेपर को इसली क्रैक कर पाऊगे ठीक है तो और उस साथ में जितने भी ट्रिक्स हैं यो मैं आपको बता रहा हूं जो आपको पता आपको डाटा इंटीप्रेटेशन के पार्ट होता है ठीक है क्षीज़ कर निया इसका त्रिक को तो शो करने से जए जिए त्रिक होती है लिए जय उख निभी आपको ऐसे क्या होगा तो आपको दो ऑले या वोट्सित कह सकते हैं है इनका पहला लेटर लेटर होता है पहला नमबर की व्याश्य के बिकारण अब देखो यहां पर 2 x 6 लिखे है क्या लिखे है 2 x 6 इसकी fraction क्या बनेगी फ्रेंट्स अगर आप इसको 2 और 6 को काटो गए तो यह क्या बनेगा 1 x 3 बनेगा और देखो इसको आपको सभी को पता कि इसको क्या बोलते हैं उपर वाले को निमिनेटर बोलते हैं नीचे वाले क्य कोई भी नमबर होगा ठीक है डिनोमिनेटर में जो भी नमबर बच रहाना उसको सिंपल क्या करना है उस फ्रेक्शन से मल्टिप्लाइ कर देना और देखो जब अप्रोक्सिमेटर की वैल्यू नहीं आप आप्रोक्सिमेटर सामय चारियो ना बलते हैसा नमबर की जो पूरी हमें खाली इंटीजर चाहिए तो अभी फाइव देखो काम है तो हमें क्या करना है एक आप देखो ट्री वन जा त्री हो गया तो यह पूरा तरह से गया जो ऊपर दो बच्रा उसको आपने देखना नहीं उसको आपने नहीं देखना है अब यह क्या बच्वरा दियान से 21 तो यह कितना वन जाएगा friends? 213 213 वन जाएगा friends? ओ नीचे क्या लिखना है आपको? अब देखो नीचे का दियान से सुनना आप देखो नीचे का दियान से सुनना denominator में क्या लिखोगे? मालो अगर 600 से 699 के बीच में कोई भी नमबर है आप क्या लोगे 600, ठीक है, 700 और 799 के बीच में कोई नमबर है, तो क्या लोगे 700, या कोई आद रखना है, ठीक है, मतलब कि कोई भी century के बीच में अगर कोई number आ रहे हैं, तो आपको उसको पूरी century consider करना है, ठीक है, महालोगर 700 की century में कोई number आ रहे हैं, तो 700 पूरा consider होगा, समझ रहे हो ना, बात मेरी, ठीक है, तो यही मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पर क्या है, 600 वाला रहा है, तो यहाँ पर पूरा 600 ही consider करोगे, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, यह लिख सकता हूँ, अगर 600 लिखूंगा तो, कोई प्रॉलम तो नहीं है, 600 को 6 into 100, ठीक है, पूरा बराबर मिलेगा, देखो, अब इसको करो, तो क्या हैगा, 0.35, तो यही आपका answer है, इस question का, आप देख सकते हो, यही answer है, और यही ट्रिक है, अगर आपको नहीं समझ आए, मैं फिर से समझा देता हूँ, ठीक है, अब next question करूँगा, उसमें ध्यान से फिर से समझ ल 3 by 4 आगया, ठीक है, किस से कटेगा, 2,3 जा 6, 2,4 जा 8, कटेगा है राम से, अब देखो, क्या बोला, denominator में जो pending बचता है, denominator में pending बच क्या रहा है, 72 बच रहा है, 72 बच रहा है, 72 पीशे बच रहा है, तो 72 को 4 से काटो, अगर कटता है पूरा तो अच्छी बात अगर नहीं क बताया था, यह answer आएगा, यह nominator में से आएगा, इसको क्या करना, आपको nominator में जो number होगा, जासे 668, इस में से minus कर दो 54, ठीक है, तो क्या बच गया, 4, 1 and 6, 6, 614 बच गया, और नीचे मैंने क्या बोला, कि जो century थी उती, उसको पूरा लिखना है, अगर 800 है, तो 800 पूरा आ तो कितना गया, 76, कितना गया, 76, 76, 100 होगा, तो क्या बन जागा, 0.76, ठीक है, तो यह इसका answer आएगा, समझाया, अब समझाया, अगर नहीं समझाया, तो फिर एक question हो रहा है, उसको फिर से discuss कर लेते हैं, ठीक है, अगर एक में नी समझाया, दूसरे में नी समझाया, तो ती करती connection, तो पूरा-पूरा number उठालो, अब क्या बच रहा है, यहां से 5 by 9, क्या बच रहा 5 by 9, ठीक है, ओ, denominator में क्या बच रहा, 64, जो काटाओ 64, ठीक है, अब करता है, कितने से करता है, भई, पूरा तो करतेगा नी, पूरा तो करतेगा नी, तो कितना कटेगा, किस से जाए तो नीचे क्या कॉन सी सेंचुरी चल रही है 900 वाली तो करो 900 से 900 से करोगे तो क्या आएगा देखो 9 x 100 लिखनू मैं इसको आराम से कट जाएगा 100 हो गया ठीक है तो 9 से काटो क्या आएगा 9 9 9 इसको आपको डिवाइड करना है जैसे मालो इसको डिवाइड करना है तीन डिजिट के नमबर से करके दिखाता हूं को 3, try 40 sorry 3, fine 241 से डिवाइड करते हैं तो आपका इसका अνसर बताते हैं ठीक है क्या आपको लगता है आप कोशिश करिए कैसे निकालोगे आप इस कॏश्चन को ठीक है डिखी 2,3,4,1 जब अब इसको डिवाइड करोगे 3,41 के साथ अब एक चाही आद रखना अब देखो ऊपर चाहार नंबर हैं उपर चाहार डिजिट हाँ नीचे कितने डिजिट हैं तीन अब यसको डिवाइड करना है दोड़ना कैसे तोलोगे इनको बराबर तोर ना पड़ेगा जो ह्को पीछह रखने डीजित न वह थो अगर यहांपे दोडिजित अगर आपती तीन रहोंगे तो फिसे भी से अगिशन हो सë जब इसको मल्टिप्लाइ करोगे तोईटिबाए से ने यह से कितनी बार जाएगा टी वहर हो और कितना आएगा 13 13 13 आएगा अप्रोक्सिमेट ठीक है जब 13 को 23 से मल्टिप्ले करोगे तो कितना आएगा फ्रेंट साब का देखो अब 230 प्लस 23 इंटू 3 और यह कितना मन गा है 992 यह पूच्छिमेट आप्रेंटियो अस कि ना तो क्या करोगे 6126 318 318 680 कितना आगया 680 चाहिक है 680 आप देखो 680 आएगा जब यह तो 680 को क्या करोगे आप डिवाइड वे 100 करोगे तो क्या आपका आंसर देगा 6.8 कितना आपका 6.8 इसको चेक कर सकते हैं ठीक है आपका अप्रोक्सिमेट जो आंसर आपको इसी के करीब आपका 6.8 के करीए ठीक है उम्हीदा कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी दो चार पांच पांच का लेके भी देख सकते हैं मतलब जितनी मर्जी हाइस फ्रेक्शन होगी जितना मर्जी हाइस कोशन होगी आप इसको अराम से बना सकते हैं ठीक है आप इसको अराम से बना सकते हैं और आपको कोई भी टाइम जो बेस नहीं होगा कि आगर आपने इसको ए टाइम भी बहुत जादा सेव करेगा ठीक है दोस्तों थैंक्स होप यह आपको अच्छी लगई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी कर लें और वैल बटन को यह प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी कोई भी अप्रेट को मिस्ना करें थैंक्यू फ्रें प्लीज प्लीज चैनल को बहुपकी हो भी जाइम गया है वी करेंदे लेंगरी बटन को यह एज वचार दो मिस्वाट मिस्स कर लेंगरी करेंज़िक्ज कर दो दो आफेंगरी जान है जा